हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? Welcome back on your channel stand BPSC. उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और आप लोग पढ़ाई करते रहे होंगे और जुनून जोश के साथ अपने परीक्षाओं के लिए तत्पर रहे होंगे। ओके दोस्तों, आज चलिए कुछ बातें करते हैं। देखिए, एग्जाम से रिलेटेड बात करेंगे हम लोग आज। ओके, हम लोग का पर्पस क्या होगा? उद्देश्य, उद्देश्य क्या होगा हम लोग का? उद्देश्य होगा एग्जाम से रिलेटेड बात करने का, ठीक ना। When will be, when will be conduct, conduct your examination. देखिए दोस्तों, कब आपका परीक्षा हो सकता है, मैंने यही लिखा है, कब परीक्षा हो सकता है। आखिर इतनी लेट क्यों हो रही है परीक्षा? परीक्षा में इतनी लेट क्यों, इतनी लेट क्यों? क्या परीक्षा होगा या नहीं, क्या परीक्षा होगा या नहीं, कब तक हो सकता है, कब तक हो सकता है दोस्तों, कब तक परीक्षा हो सकता है? देखिए दोस्तों, परीक्षा तो आपका होगा, ये श्योर है, क्योंकि फॉर्म भरा गया है, अच्छा खासा फॉर्म की संख्या गिरी है, तो जाहिर सी बात है दोस्तों क्या होगा, एग्जाम होगा, ठीक ना, एग्जाम होगा, ये श्योर है। लेकिन एग्जाम कब होगा? देखिए, हम बोले थे किनको, हम बोले थे डॉक्टर विकास जी को लाने के लिए, ठीक है, आज भी बोले थे आने के लिए, लेकिन वो क्या हुए दोस्तों, फेल हो गए, फेल मार दिए। क्योंकि जानते हैं कि कोर्ट का एक जज साहब हैं, एक जज हैं, ठीक है ना, पटना हाई कोर्ट के जो जज हैं उनका शायद तबादला होने वाला है या कुछ ऐसे बातें सुनने को मिला है, इसीलिए थोड़ा सा ये एग्ज़ाम होने में क्या हो रहा है, लेट हो रहा है। लेकिन एग्ज़ाम होगा, बहुत जल्द आप लोग का एग्ज़ाम होगा। बोले हैं कि जल्द नोटिफिकेशन निकाला जाएगा, जल्द। कब तक निकाला गया है, निकाला जाएगा? उन्होंने बोला है कि आप जुलाई तक इंतज़ार कर दीजिए, जुलाई के लास्ट तक इंतज़ार कीजिए। और आपका एग्ज़ाम जो हो सकता है, संभावनाएं बताया है उन्होंने कि आपका एग्ज़ाम जो हो अगस्त तक खींचकर ले जाए, अगस्त तक खींचकर आपका एग्ज़ाम ले जाए, ठीक ना दोस्तों। एग्ज़ाम खींच कर ले जाए कब तक, तो ये बोले हैं पंद्रह अगस्त के बाद तक, पंद्रह अगस्त के बाद तक एग्ज़ाम आपका हो सकता है। नोटिफिकेशन बहुत जल्द निकाला जाएगा और जैसा भी होगा आपको नोटिस के माध्यम से बता दिया जाएगा। आप लोग बने रहिए, पेशेंस रखिए, धैर्य रखिए, एग्ज़ाम होगा तो होगा। आप अपनी तैयारी परिपक्व बनाइए। देखिए आप लोग भी बिहार से हैं और आप लोग मेरे दोस्त हैं, मैं आप लोग का कभी भला बुरा भला चाहूँगा, ठीक है ना, बुरा कभी नहीं चाहूँगा, ओके। हमारे साथ जो लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, एक हम लोग का परिवार है दोस्तों, और परिवार में अनबन नहीं होना चाहिए, ठीक ना। हम लोग एक परिवार की तरह है, जो हम लोग का यूट्यूब फैमिली है वो क्या है, we are family, okay, we are all together. तो उसी के माध्यम से मैंने बीच बीच में बोला था कि आप लोगों को हम गाइडलाइन करेंगे, मायूस मत होइए, लेकिन पढ़ाई करते रहिए। हम जो क्विज करवा रहे हैं, क्विज में बहुत सारे लोगों ने टॉपर टॉप किया था, ठीक है ना, और सर भी अनाउंस किए थे क्या कि जिनका एग्ज़ाम होगा, ठीक ना, जिनका आ, मतलब क्विज में जो टॉप करेंगे उनका नाम यूट्यूब पर रोज़ अनाउंस किया जाएगा, ठीक है ना, रोज़ अनाउंस किया जाएगा। तो उसी के तहत किया जाएगा। और आप लोग पढ़िए, अपनी तैयारी कंप्लीट रखिए। एग्ज़ाम आपको कोशिश कीजिए कि आपको एग्ज़ाम देना है, ठीक है, आपको एग्ज़ाम देना है भाई, तो क्यों ना हम तैयार पहले से रहें, ठीक ना, क्यों ना हम पहले से तैयार रहें। जब आप पहले से तैयार रहेंगे तो एग्ज़ाम कभी भी हो, उससे क्या, हमको जाकर बना कर आना है, सॉल्व करना है। अगर बहुत लोग बोल रहे हैं क्या कि सर ज़्यादा हम लोग पियोन वाले हैं, पियोन वाले हैं, तो भाई पियोन वाले हैं तो आपको पता है 85 क्वेश्चन पूछा जाएगा। चलिए आपको डिटेल बता देते हैं कितना मार्क्स आप ला सकते हैं। चपरासी के लिए बता रहे हैं, चप ये दोस्तों बता रहे हैं हम इसके लिए क्या कि देखिए इसमें क्या होगा आपको कि आपके 85 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ओके। कुछ लोग बोल रहे हैं क्या कि 100, दोस्तों 100 क्वेश्चन नहीं रहेगा, 85 क्वेश्चन रहेगा, जिसमें आपको 35 क्या हो जाएगा, एमसीक्यू फॉर्म का क्या होगा, आपको मैथ पूछा जाएगा, ठीक है, और 35 क्या हो जाएगा, हिंदी रहेगा, ठीक, ये भी एमसीक्यू फॉर्म में रहेगा। इसका बहुत बड़ा योगदान है, बहुत बड़ा ये इम्पोर्टेंट है दोस्तों, ठीक ना। उसके बाद आपका क्या है, 15 नंबर का इंग्लिश है, क्या है? पंद्रह नंबर का दोस्तों इंग्लिश है, ठीक है। तो इंग्लिश भी एमसीक्यू फॉर्म में रहेगा। इसमें आपके क्या रहेंगे, एंटोनियम, साइनियम, टेंस से रिलेटेड रहेगा, नरेशन रहेगा, नरेशन वॉइस ये रहेगा, fill in the blanks, article रहेंगे, ए एन का जिसका हम प्रयोग करते हैं, प्रीपोजिशन रहेगा। ओके, ये आप कंप्लीट कर लेते हैं तो दस बारह नंबर यहाँ से हो जाता है। पंद्रह में दस नंबर भी लाते हैं। चूँकि सबसे खास बात यह है कि इसमें दोस्तों निगेटिव मार्किंग नहीं है, निगेटिव मार्किंग नहीं है दोस्तों, इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए सारे लोग बनाएंगे, सारे लोग बनाएंगे। ओके, कोई क्वेश्चन नहीं छोड़ेगा। आप लोगों को, आप लोग मेरे साथ जो जुड़े हुए हैं, ठीक है ना, तो आप लोग जब सॉल्व करने जाएंगे एग्जाम में क्वेश्चन, तो क्या करेंगे, सारा क्वेश्चन बनाइएगा। नहीं भी आ रहा है तब भी बनाना है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है नहीं, सभी लोग बनाएंगे दोस्त। ओके, सभी लोग बनाएंगे ना, जाहिर सी बात है। देखिए पिछले बार कट ऑफ की हम बात कर लें, देखिए कट ऑफ की बात कर लेते हैं भाई, क्या है कट ऑफ की। अगर हम जनरल की बात करें, जनरल में किसका, मेल का, तो इन लोग का कट ऑफ पिछले ईयर के मुताबिक हम बता रहे हैं पियोन के लिए, अगर आपका दोस्त सेवेंटी आ रहा है तो आपका रिजल्ट हो जाएगा, ठीक है। जनरल में अगर E W S, E W S है, अगर आपका साठ नंबर आया तो आपका सिलेक्शन पक्का है। अब जनरल में हम लड़की का बात करते हैं, ओके, इनका कितना मार्क्स होना चाहिए, तो आपका भी दोस्त, आपका भी होना चाहिए कितना, आपका अंठावन से सिक्सटी टू होना चाहिए लड़कियों के लिए। अब आते हैं ओबीसी में, ओबीसी की जो लड़कियां हैं, अगर उनका, ये गर्ल का है दोस्त, ओके, गर्ल का, ओबीसी लड़कियों की बात करें जो B C one B C two में आती हैं, उनका अगर मान लीजिए, मान लीजिएगा पिछले ईयर का हम बता रहे हैं कितना था, हाँ उनका था कितना दोस्तों, पचपन से साठ था पिछले ईयर का बता रहे हैं। लेकिन अभी के मुताबिक, अगर अभी के मुताबिक बोल रहे हैं तो अभी के अकॉर्डिंग आपका जाना चाहिए सिक्सटी एट से सेवेंटी वर्तमान सिचुएशन के अकॉर्डिंग। निगेटिव मार्किंग है। ई डब्ल्यू एस का भी मान लीजिए, इसमें भी अंठावन से साठ हो सकता है, और जनरल में इसमें और कम होगा, ठीक है ना, साठ तक जाएगा। और ओबीसी की लड़कियों की बात करें तो ये हो जाएगा आपका कितना, संतावन से सिक्सटी रहेगा। और बात करते हैं एस सी एस टी का, तो इनका रहेगा चौवन से छप्पन के बीच, ठीक है। तो ये आप क्लियर कर लीजिएगा आप लोग, और एक क्लियर हो जाएगा यहाँ से। छुट्टी हो गया ना आप लोगों का। हम्म, लाइट का कमी है ना, यहाँ पर काला काला चेहरा आता है, एक ना लाइट लगवाना पड़ेगा। क्वालिटी वगैरह सब चीज़ ठीक है, लाइट की वजह से प्रॉब्लम हो रहा है। यहाँ पर एक लाइट फ्रंट पर एक और ट्यूब लाइट लगवाना पड़ेगा तो क्लियर हो जाएगा।
ठीक है दोस्तों, और आप लोग पढ़िए। क्लर्क इसी में दोस्तों जीके जीएस नहीं है, बाकी आपका ये जो पोस्ट है और बताते हैं। मैंने क्या बोला था कि चार राज्यों का, चार राज्यों का पिछले पाँच सालों का क्या करेंगे आप, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन ले लीजिए और उसको धो डालिए, ठीक है, गर्दा उड़ा दीजिए, आपका हो जाएगा। क्लर्क वालों की बात करें तो क्लर्क में इसमें क्या है दोस्तों, ये थोड़ा टॉप लेवल का है, ग्रेजुएट लेवल का है, इसमें एडवांस मैथ पूछेगा, एडवांस मैथ, जीके, जीएस और क्या रहेगा दोस्तों, मैथ तो रहेगा बता दिए, हिंदी भी रहेगा, ठीक ना, और रीजनिंग मैथ भी रहेगा, और टाइपिंग भी है इसमें दोस्तों। ओके, पियोन को छोड़कर बाकी सब में टाइपिंग है दोस्तों, याद रखिएगा, कोर्ट में बिना टाइपिंग का कोई चीज़ नहीं होता है। ओके, तो आप लोग पढ़ते रहिए, जैसा भी होगा हम लोग बनेंगे और जल्द नोटिफिकेशन के माध्यम से हम आपको गाइडलाइन करते रहेंगे कि कब आपका परीक्षा होगा कब नहीं होगा, हम लोग जुड़ते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करते हैं आप लोग सेटिस्फाइड हो गए होंगे। अगर सेटिस्फाइड नहीं हुए हैं तो आप मुझे पर्सनली टेलीग्राम पर मैसेज भी कर सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई देता हूँ। ओके, और पढ़ते रहिए, जितना हो सके उतना पढ़िए। पढ़िएगा, आप तैयारी करोगे अच्छा से तो आपको पढ़ने का मन करेगा। खूब खेल रहे हैं, खूब घूम रहे हैं, पढ़ नहीं रहे हैं तो आप डिप्रेशन में चले जाओगे, ठीक ना। डिप्रेशन में नहीं जाना है, जितना ज़्यादा आप डिप्रेशन में जाएंगे आपको पढ़ने का मन नहीं करेगा। इसलिए पढ़ाई से थोड़ा इंटरेक्ट होते रहिए, जुड़ते रहिए। एक घंटा, आधा घंटा, दो घंटा, चार घंटा, जितना मन करे रोज़ पढ़ते रहिए। रोज़ पढ़ने का आदत हो जाएगा उसके चलते। ओके, और लड़का लोगों के लिए बता रहे हैं, देखो बाबू दोस्त, तुम लोग तो मेरे भाई हो, और कुछ लोग मेरे से एज में भी बड़े हैं, लेकिन वी आर फ्रेंड. ओके, दोस्ती में there is no condition in friendship, कोई उम्र मायने नहीं रखता है। और पढ़ाई या गेम या कंपटीशन, उसमें उम्र लिहाज तो बिल्कुल भी मायने नहीं रखता। इसलिए कोई भी क्षेत्र हो, कोई भी गेम हो, कोई भी कंपटीशन हो, उसमें आप लोग लग जाइए और दिखा दीजिए अपना जलवा। और जिन दोस्तों का मान लीजिए मेरे माध्यम से किसी का सिलेक्शन भी होता है तो आप आ सकते हैं दोस्त, ठीक है, और मिल सकते हैं, हम लोग मिलकर वीडियो बनाएंगे। जैसे कि मान लीजिए कि इस बार आ, हम लोग ऑफलाइन क्लास चलाते हैं, उसमें मात्र नौ लड़कों को ही पढ़ाए रहे पढ़ाए थे हम लोग, नौ लड़कों को, ठीक ना, और नौ लड़कों को नौ का रिजल्ट हो गया एसएससी का। ओके, नौ में से कुछ लड़के छट गए हैं, कुछ लड़के छट गए बेचारे, लेकिन कुछ लोग लगे हुए हैं, उनका मेरिट बनता है। जल्द आप लोगों के समक्ष लाएंगे और मिलवाएंगे कि देखिए कैसे तैयारी किया जाता है। एक ही लड़का पढ़ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसी पर हंड्रेड परसेंट आदमी आउटपुट लगाएगा तो समझ लीजिए कि रिजल्ट ज़रूर मिलता है। ठीक है, तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर हम लोग मिलेंगे कल, और अपना ख्याल रखिए, पढ़ाई कीजिए। ठीक है दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय।